Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं अभी अप्लाइड फिजिक्स टू का लेक्चर नंबर टू बना रहा हूँ। यूनिट वन चल रहा है हम लोगों का। यूनिट वन में टॉपिक्स जो मैं पढ़ा रहा हूँ उसका रेस्ट पार्ट, अभी लेक्चर नंबर टू। और आज हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑडिएबल साउंड। पहले इसको समझने से पहले हम पिछले लेक्चर को याद दिला दें। पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया था साउंड क्या होता है, ठीक है। साउंड के बाद ACOUSTICS क्या होता है, साउंड क्या होता है। फ्रीक्वेंसी के आधार पर मैंने साउंड को डिस्ट्रीब्यूट किया था तीन पार्ट में। एक का नाम था इंफ्रासोनिक साउंड, एक का नाम था ऑडिएबल साउंड और एक का नाम था अल्ट्रासोनिक साउंड। इंफ्रासोनिक क्या होता है वो मैंने बता दिया था, अल्ट्रासोनिक क्या था वो भी मैंने बता दिया था, और ऑडिएबल क्या होता है वो भी बता दिया था। तो हमें इंफ्रासोनिक और अल्ट्रासोनिक से कोई मतलब नहीं है यहाँ पर। हाँ, आगे इसी यूनिट में आगे का चैप्टर अल्ट्रासोनिक है तो मैं अल्ट्रासोनिक को और डिटेल बताऊंगा, अभी मैं डेफिनेशन दिया हूँ, ठीक है। लेकिन फिलहाल अभी जो मैं चैप्टर पढ़ा रहा हूँ इसमें ऑडिएबल साउंड का यूज होगा। ऑडिएबल साउंड, इसी से हम, हम लोग को पढ़ना क्या है, तो हम लोग का एक कमरे में कैसे हम लोग ACOUSTICS सेट करते हैं, यानी ध्वनि सिग्नल रिवर्बरेशन नहीं हो, इको नहीं हो, इन सबको समझते हैं। इसके लिए हम लोग ACOUSTICS यानी का विज्ञान यानी ACOUSTICS पढ़ रहे हैं। तो उसमें हम लोग ऑडिएबल साउंड का प्रयोग करेंगे। जो नहीं सुनाई दे रहा है उस, उस कमरे में आवाज़ बहुत सारा है बट नहीं सुनाई दे रहा है, उससे हमको क्या मतलब। तो हम लोग ACOUSTICS ऑफ बिल्डिंग पढ़ रहे हैं, इसलिए ध्यान रखेंगे इस बात को कि हम लोग को ऑडिएबल साउंड की ज़रूरत पड़ेगी। तो अब हम लोग कल के जो लेक्चर्स थे इसमें तीन पार्ट बांटे थे, उसमें सिर्फ ऑडिएबल साउंड लेके चल रहे हैं। तो ऑडिएबल साउंड को दो भाग में बांटा गया है, एक का नाम है म्यूजिकल साउंड और एक का नाम है नॉइज। दोनों को ठीक से देखिएगा, एक का नाम है म्यूजिकल साउंड और एक का नाम है नॉइज। यानी जो हम लोग सुन सकते हैं, दो तरह के साउंड को सुन सकते हैं। यानी जो जितना भी दुनिया में ध्वनि आपको दिखता है उसको सुनने के बाद आप उसको दो भाग में बांट सकते हैं। सर कौन-कौन दो भाग में बांट सकते हैं? तो आप बोलिएगा सर एक जो हमारे कानों को बहुत अच्छा लगता है, हम सुनते हैं तो बहुत आनंद मिलता है, हमारे कानों के लिए प्रिय है, हम कानों को, हमारे कानों को सुख प्रदान करता है, वैसे साउंड को हम लोग म्यूजिकल साउंड बोलते हैं। जैसे आप कोई अच्छा सा गाना सुन रहे हैं या किसी की मधुर ध्वनि सुन रहे हैं या घ-, बहुत ही मधुर घंटी की आवाज़ सुन रहे हैं, जो आपके कानों में, ठीक है, कानों को अच्छा लगे वो म्यूजिकल साउंड कहलाता है, ठीक है। और वैसा कोई साउंड, जैरिंग साउंड, जैरिंग एक शब्द है जिसका मतलब कड़वाहपन होता है, आ, वैसा कोई साउंड जो आपके कानों में कर्कश उत्पन्न करे, आपके कानों के लिए ख़राब लगे, आपके कानों को लगे क्या कैसा बोल रहा है। जैसे मेरा जो आवाज़ भी निकलता है, लगता है मोटा आवाज़ है, स्पीकर फटा हुआ आवाज़ है, आप सुनना नहीं चाहते होंगे लेकिन पढ़ना तो है, ठीक है, तो मेरा आवाज़ भी एक प्रकार का नॉइज़ बन जाता है, ठीक है। तो वैसे ही कुछ ऐसे साउंड, जैसे अब मान लिया कि अभी यहाँ पर खड़े हैं और माथा के ऊपर से एरोप्लेन गुजर गया बहुत तेज़ आवाज़ में, एकदम कान बंद कर लेते हैं आप। उसी तरीके से आप ट्रैफिक सिग्नल जहाँ पर बहुत सारी गाड़ियाँ आती जाती वहाँ खड़े रहिए, आपको कान बंद करने का मन करेगा क्योंकि उधर से पे पा पी पू सब करना शुरू हो जाता है, जिससे आपको आपके कानों को अच्छा सुनाई नहीं देता। अगर वही पे पा जो बज रहा था अगर ढंग से बजता, एक पीरियोडिसिटी में बजता, पीरियोडिसिटी का मतलब एक रेगुलर इंटरवल पर बजता, तो वही गाना बन जाता और वही आपको म्यूजिक बन जाता और उसको आपको सुनने में अच्छा लगता। तो इस तरीके से हम लोग के पास जो ऑडिएबल साउंड होता है उसको हम लोग दो भाग में बांटते हैं। एक का नाम क्या जानते हैं? एक का नाम है म्यूजिकल साउंड और एक का नाम क्या है? नॉइज। जो हमारे कानों के लिए अच्छा होता है उसे हम लोग म्यूजिकल साउंड कहते हैं। अच्छा मतलब सुनने में प्लीजेंट होता है, ठीक है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? म्यूजिकल साउंड। और, और जो हमारे कानों के लिए जैरिंग इफेक्ट, जैरिंग इफेक्ट का मतलब कड़वापन या कर्कश लाता है, उसे हम लोग नॉइज नाम देते हैं, ठीक है। तो सर एग्जाम्पल दीजिए, तो बहुत सारे जितने भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हमारे पास हैं, guitar, violin, piano, tabla, then so many instrument are present, इन सब फ्लूट, बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट हैं जिससे म्यूजिकल साउंड निकलता है और ये साउंड हमारे लिए बहुत ही अच्छा लगता है, सुनने में लगता है कि सुनते रहें, ठीक है। तो इसी को तो हम लोग म्यूजिक बोलते हैं। म्यूजिक का नाम क्या है? जो आपके कानों को अच्छा लगे उसे म्यूजिक नाम दे दिया गया, ठीक है। और अगर हम म्यूजिकल साउंड को देखें तो वो एक रेगुलर इंटरवल पर चलता है। एक कोई ज़रूरी नहीं कि एम्पलीट्यूड बराबर हो, बड़ा छोटा भी हो सकता है, लेकिन वो जो चीज़ चल रहा है वो बार बार रिपीट होते रहे। देखते हैं गाना में जो उसका धुन होता है वो बार बार रिपीट होते रहता है, इसलिए आपको सुनने में अच्छा लगता है। जैसे तैसे तबला नहीं बजता है, तबला बजा ज़्यादा फिर कम, फिर एकदम ज़्यादा, फिर कंटिन्यू ज़्यादा, फिर ऐसा नहीं, वो एक रेगुलर इंटरवल, जो चीज़ जो भी धुन बजा रहे हैं वो लोग, वो रेगुलर इंटरवल पर बजाते हैं। तो यही बात बोला है कि उसकी पीरियोडिसिटी मेंटेन होनी चाहिए, पीरियोडिसिटी आवर्तकाल, ठीक है। तो आवर्तकाल इसका मेंटेन रहता है, एक रेगुलर इंटरवल पर वही वेव चलते रहता है और उससे जो ध्वनि निकलता है हमारे कानों के लिए प्रिय होता है, ठीक है, प्लीजेंट होता है, इसीलिए ठीक है हम लोग कहते हैं इसे म्यूजिकल साउंड। लेकिन कुछ ऐसे साउंड हैं जो हमारे कानों में, अ, जैरिंग इफेक्ट लाते हैं, हमारे कानों को प्रिय नहीं होते हैं, वैसे साउंड को हम लोग नॉइज़ नाम देते हैं। तो मैंने एग्जांपल लिखा है कहाँ कहाँ से आता है। फ्लाइंग एरोप्लेन, जो आकाश में एरोप्लेन उड़ रहा है वो हमारे कानों के लिए अच्छा नहीं होता है। रोड ट्रैफिक, रोड ट्रैफिक से जो साउंड निकल रहा है वो भी हमको अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। क्रैकर्स, अरे पटाखा, पटाखा जब फटने लगता है तो चाट पाट पीट पुट पाट पीट सब फटने लग, कोई रेगुलर में नहीं फटता है यार, ठीक है। और वो हमारे कानों के लिए एकदम कान बंद कर ले तो बड़ा बड़ा पटाखा जब फटता है तो, तो एक ये सब जो है नॉइज कहलाता है, ठीक है। नॉइज का मतलब शोरगुल ऐसा मत कहिएगा, नॉइज का मतलब शोरगुल ऐसा नहीं होता है। नॉइज का मतलब शोरगुल ही बहुत सारे स्टूडेंट बोलते हैं शोरगुल। तो साउंड को जो हम, अ, निकालते हैं, आ, क्या बोल रहा था भूल गया मैं, ठीक है सॉरी, मैं बता रहा था आपको, हाँ नॉइज़ के बारे में बता रहा था ना, नॉइज़ के बारे में बता रहा था, हाँ जो ब-, शोरगुल होता है, सॉरी, अ, एक कॉल आ गया, तो शोरगुल होता है वो नॉइज़ कहलाता है। एकदम शोरगुल को नॉइज़, आप लोग हर शोरगुल को नॉइज़ कहते हैं। तो एग्जैक्टली क्या, क्यों शोरगुल को नॉइज़ बोलते हैं? क्योंकि वो रेगुलर है। एक बच्चा जोर से बोल रहा है क्लास में, एक धीरे से बात कर रहा है, पे पा पो, कोई किसी की आवाज़ पता नहीं चलती एग्जैक्टली कौन क्या बोल रहा है, इसीलिए उसे नॉइज़ कहते हैं। जो भी हमारे कानों के लिए अच्छा ना लगे या हम उसको ठीक ना समझें वो हमारा, ठीक है, नॉइज़ कहलाएगा। लेकिन अगर वही बच्चा लोग जो जैसे तैसे बात कर, वही बच्चा लोग एकदम एक साथ गाना गाए, एक साथ बोलने लगे, जो भी चीज़ बोले एक साथ बोले, जो भी चीज़ बोले एक, तो वो हमारे लिए अच्छा लगेगा, हमको लगेगा कि अच्छा से बात कर रहा है, अच्छा से बोल रहा है और हमारे कानों को अच्छा लगेगा, तो म्यूजिक, म्यूजिकल साउंड कहलाने लगेगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा बात है। आ, इसमें इरेगुलर वे होता है, कभी बड़ा कभी छोटा, इसका एम्पलीट्यूड बढ़ गया कभी घट गया, ठीक है। इसमें एकदम रेगुलर एम्पलीट्यूड चलेगा, जो भी एक रेगुलर वे में कंटिन्यू सिग्नल चलना शुरू होगा। तो ये दोनों था म्यूजिकल साउंड और नॉइज। देखिए मैं आपको साफ साफ फिर बता रहा हूँ, मेरे पढ़ाने का तरीका एकदम अलग है। मैं कुछ खास पढ़ाता हूँ, मतलब कि जो टॉपिक्स में दिया है वो तो दिया है ही, वो तो आएगा ही, लेकिन उससे चार कदम पीछे जाके पढ़ाता हूँ, थोड़ा सा आपको डीप लेवल में ले जाता हूँ, लेकिन इसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं अब उसके अंदर नहीं जा सकता हूँ, ठीक है, क्योंकि अब हमारे सिलेबस को भी देखना होता है। लेकिन मैं इतना ज़रूर कर देता हूँ कि आपको किसी भी पर्टिकुलर, अ, टॉपिक पे जब एग्ज़ाम में आए तो आप उस पर लिख पाएँ, ठीक है। मैं इतना कोशिश करता हूँ, पता नहीं आप कितना समझ पाते हैं मेरी बात, वो तो, अ, नेक्स्ट सेमेस्टर में आपके एडमिशन्स बताएंगे कि हम एग्ज़ाम बताएगा और हाँ आपको कितना समझ आया उस वो पता बताएगा, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ म्यूजिकल साउंड, ये कैरेक्टरिस्टिक है। कैरेक्टरिस्टिक मैंने थोड़ी देर पहले, मतलब पिछले लेक्चर में मैंने एक शब्द का इस्तेमाल किया था और उस शब्द का नाम है पिच।
याद आ रहा होगा। और मैंने कहा भी था कि पिच आने वाले लेक्चरों में मिलेगा और अभी मिल गया। तो जो म्यूजिक, क्योंकि हमें नॉइज़ का कोई मतलब नहीं है, नॉइज़ को हम लोग बेकार समझ करके छोड़ देते हैं। क्यों हम नॉइज़ के बारे में पढ़ेंगे? हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे? म्यूजिकल साउंड। क्योंकि जहाँ भी जो हमारे कानों को अच्छा लगेगा उसी को तो हम लोग यूज़ करेंगे, जो कान के लिए अच्छा ही नहीं लगेगा उसको हम लोग क्यों पढ़ेंगे? तो हम लोग नॉइज़ को यहीं पर छोड़ देते हैं, म्यूजिकल साउंड को पढ़ते हैं। तो म्यूजिकल साउंड जब बजता है उसमें बहुत सारे गुण होते हैं, ठीक है। जैसे अब मैं एक यहाँ लड़की को खड़ा कर देता हूँ, मैं यहाँ खड़ा हूँ, मैं भी अब बोल रहा हूँ और एक लड़की बोलेगी तो लड़की का आवाज़ पतला होता है और मेरा आवाज़ मोटा है, है ना। मोटा पतला का मतलब वो थी वाला देखने वाला मोटा पतला नहीं, भारी है, ठीक है। मैं कड़ा आवाज़ में बोल रहा हूँ और वो मधुर आवाज़ में बोलेगी। तो आप सोचो दोनों के आवाज़ में चेंजिंग आया ना, तो ये आवाज़ में चेंजिंग जो आया किसके कारण आया, कौन सा ऐसा गुण था सर, क्या चीज़ कहते हैं इसको? तो इन इसीलिए जो हमारे का, जो, जो म्यूजिकल साउंड होगा, अगर वो भी गाना गा रही है, मैं भी गाना गा रहा हूँ, तो दोनों का, दोनों अच्छे गाना गा रहे हैं, बट सिंपल से बात यह है कि दोनों की आवाज़ में डिफरेंस है। दोनों की आवाज़ में डिफरेंस है तो भाई दोनों की आवाज़ में डिफरेंस किस कारण से है? तो इसी म्यूजिकल साउंड के कुछ प्रॉपर्टीज़ के बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। एक, एक का नाम है पिच। हम लोग पिच के बारे में स्टडी करेंगे, एग्जैक्टली पिच होता क्या है और पिच के ज़्यादा होने या कम होने से ध्वनि कैसा सुनाई देता है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, लाउडनेस। लाउडनेस भी हम लोग पढ़ेंगे। टिम्बर, ये भी म्यूजिकल साउंड का ही एक छोटा सा प्रॉपर्टीज है। इंटेंसिटी, इसके बारे में पढ़ेंगे। रिवर्बरेशन, ये इको, ये सब चीज़ें, ठीक है, हम लोग पढ़ेंगे। इको प्रतिध्वनि बोलते हैं और रिवर्बरेशन भी उसी का पार्ट है, दोनों एक ही जैसा लगता है लेकिन थोड़ा सा अंतर है दोनों में, मैं बताऊंगा। तो फिलहाल मैं छः प्रॉपर्टीज़ म्यूजिकल साउंड का यहाँ पर दूंगा, ये काफ़ी होगा आगे के चैप्टरों में पढ़ने के लिए। सर ये सब कहाँ यूज होगा? तो जब मैं ACOUSTICS ऑफ बिल्डिंग बताऊंगा वहाँ पर इको होगा या नहीं होगा, या रिवर्बरेशन होगा या नहीं होगा। वहाँ मान लीजिए कोई अच्छे से सेलिब्रिटी आ गए, बड़े से हॉल में गाना गा रहे हैं, तो एक गाना गाते गाते इको होने लगा, तो इको के बारे में जानिएगा तब ना घर बनाते समय इको का इको हो नहीं कैसे होता वो बनाइएगा, या रिवर्बरेशन के बारे में जानिएगा तब तो। तो इन सब चीज़ों को समझना है। तो हम लोग इन सब टर्मों को अब एक एक करके पढ़ना शुरू करते हैं। तब तक आप इसको नोट कीजिए यहाँ से यहाँ तक अच्छे से, और एक एक करके मैं सभी के बारे में आपको समझा रहा हूँ।